हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने YouTube चैनल Uttarakhand 360 में। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे और बहुत अच्छी आपकी तैयारी चल रही होगी। दोस्तों, उत्तराखंड की रिवीजन क्लास में मैं हिंदी के प्रश्न आजकल नहीं ला पा रही थी आपके लिए, इसलिए आज एक छोटी सी रिवीजन वीडियो आपकी हिंदी के लिए है। होप आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी ये। बढ़ते हैं दोस्तों आज के सेशन की ओर। आपका पहला प्रश्न है दोस्तों आज का, निम्नलिखित में से सुमित्रा नंदन पंत जी का उपनाम नहीं है। महापंडित, हिंदी साहित्य के वर्ड्सवर्थ, सुधाकर, प्रकृति के चितेरे। तो देखिए दोस्तों, इसका आंसर है आपका सुमित्रा नंदन पंत जी का उपनाम नहीं है निम्न में से महापंडित, क्योंकि महापंडित किसका उपनाम है दोस्तों? राहुल सांकृत्यायन का, ठीक है, राहुल सांकृत्यायन जी का आपका उपनाम है महापंडित। महापंडित, घुमक्कड़ कवि, ठीक है, ये सारे नाम आपके राहुल सांकृत्यायन जी के उपनाम हैं। और सुमित्रा नंदन पंत जी के उपनाम है आपके हिंदी साहित्य के वर्ड्सवर्थ, सुधाकर, प्रकृति के चितेरे कवि, प्रकृति के सुकुमार कवि, ये आपके सुमित्रा नंदन पंत जी के उपनाम हैं, ठीक है। उपनाम से भी क्वेश्चंस बनते हैं दोस्तों, कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर पेपरों में। और दोस्तों ध्यान रखेंगे 1960 में कला व बूढ़ा चांद के लिए हिंदी साहित्य अकेडमी मिला था सुमित्रा नंदन पंत जी को, ठीक है। कला व बूढ़ा चांद के लिए, कला व बूढ़ा चांद 1960 में मिला था साहित्य अकेडमी सुमित्रा नंदन पंत जी को उनकी इस रचना के लिए, ठीक है। अब आप मुझे कमेंट में बताएंगे कि उन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कृति के लिए मिला, ठीक है। ज्ञानपीठ पुरस्कार उन्हें उनकी किस कृति के लिए मिला और कब मिला। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका, महादेवी वर्मा साहित्य संग्रहालय स्थित है देहरादून में, नैनीताल में, उधम सिंह नगर में या फिर कौसानी में। तो देखिए दोस्तों, महादेवी वर्मा साहित्य संग्रहालय आपका नैनीताल जनपद में, ठीक है, और नैनीताल जनपद के रामगढ़ नामक स्थान पर है, रामगढ़ नामक स्थान पर है। और <clears throat> जो मीरा, जो साहित्य संग्रहालय है ये, इसको मीरा भवन नाम से भी जानते हैं, ठीक है। मीरा भवन, मीरा कुटीर, ये सब महादेवी वर्मा साहित्य संग्रहालय के अन्य नाम हैं। और रामगढ़ में यह स्थापित है और इसकी स्थापना रामगढ़ में की गई 1932 में। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट इस प्रश्न से ध्यान रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न दोस्तों आपका, निम्न में से कौन सी रचना शेखर जोशी की है? सिल्वर वेडिंग, कोसी का घटवार, अपू राजा या फिर कुरु कुरु स्वाहा। तो देखिए दोस्तों, शेखर जोशी की इसमें से रचना है आपका कोसी का घटवार, ठीक है, कोसी का घटवार। और जो आपकी सिल्वर वेडिंग, अपू के अपू राजा, कुरु कुरु स्वाहा, ये रचना है आपकी मनोहर श्याम जोशी की, मनोहर श्याम जोशी की।
ध्यान रखेंगे और ये लगभग लगभग सारी रचनाएँ पूछी गई हैं। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका, रामचरितमानस की भाषा है ब्रज, कन्नौजी, भोजपुरी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए दोस्तों, रामचरितमानस की भाषा है आपकी अवधि, ठीक है, अवधि भाषा है, तो इसका आंसर हो जाएगा इसमें से कोई नहीं। ध्यान रखेंगे रामचरितमानस की भाषा क्या है, अवधि भाषा है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका, निम्न में से शब्दालंकार है। शब्दालंकार पूछा गया है, उपमा, यमक, प्रतीप या फिर उत्प्रेक्षा। तो देखिए दोस्तों, शब्दालंकार वे अलंकार होते हैं जिसमें शब्दों का इस प्रकार प्रयोग किया जाता है कि वाक्य का, काव्य का सौंदर्य बढ़ जाता है, सौंदर्य बढ़ जाता है शब्दालंकार में, शब्दों के इस्तेमाल से, ठीक है। तो आपका निम्न में से शब्दालंकार है आपका यमक, ठीक है, यमक अलंकार आपका शब्दालंकार है। और शब्दालंकार हमारे उनको और कौन कौन से हैं? अनुप्रास, श्लेष, वक्रोक्ति, वीप्सा, पुनर् पुनरुक्ति प्रकाश, ये सभी आपके शब्दालंकार में आते हैं। और जो उपमा अलंकार है, प्रतीप अलंकार है और उत्प्रेक्षा अलंकार है, ये आपके अर्थालंकार हैं, ठीक है, अर्थालंकार हैं। तो ध्यान रखेंगे शब्दालंकार और अर्थालंकार को। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका, धातुएँ होती हैं, जो धातुएँ होती हैं हमारी मेटल्स, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, उभयलिंगी या फिर निम्न में से कोई नहीं। तो देखिए दोस्तों, धातुएँ हैं जो, यह है पुल्लिंग वर्ग में रखी गई हैं, ठीक है, पुल्लिंग वर्ग में रखी गई हैं धातुएँ, ध्यान रखेंगे। पर इसमें एक अपवाद है दोस्तों, और वह है चांदी। चांदी भी आपका एक मेटल है, पर चांदी आपका स्त्रीलिंग में रखा गया है, ठीक है, और ये एक अपवाद है और अपवादों से प्रश्न बनते हैं दोस्तों। हम ध्यान मतलब हम याद रखते हैं कि धातुएँ हमारी पुल्लिंग हैं, धातुएँ हमारी पुल्लिंग हैं, पर क्या होता है, हम चांदी को भी अगर आएगा और हमने सोचा है कि धातुएँ पुल्लिंग हैं, हमने चांदी अपवाद में है ये नहीं ध्यान दिया, तो हम अपना ये प्रश्न गलत करके आ जाएँगे। तो चांदी हमारी एक स्त्रीलिंग धातु है, इसमें लिंग निर्धारण किया है जो हिंदी में, तो चांदी स्त्रीलिंग में रखा गया है, ठीक है। और इसका एग्जाम्पल हम देख सकते हैं, जैसे चांदी चमकीली है, चांदी चमकीला है, नहीं सुना होगा कभी आपने, यह सार्थक वाक्य नहीं होगा। और जैसे हम लोहा, लोहा को अगर हम लेते हैं, लोहे से कोई एग्जाम्पल बनाते हैं, लोहा पिघल गया, और या फिर <clears throat> कोई अन्य सोना है, जैसे सोने का भाव बढ़ गया, सोना महँगा हो गया, जबकि हम चांदी के लिए क्या यूज़ करते हैं, चांदी महँगी हो गई है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं, ध्यान रखेंगे, अपवाद को स्पेशली ध्यान रखेंगे।
अगला प्रश्न है दोस्तों आपका, अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद होते हैं तीन, पाँच, सात या फिर आठ। तो देखिए दोस्तों, अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद होते हैं आपके आठ, ठीक है? और वो कौन कौन से होते हैं? विधानवाचक वाक्य, निषेधात्मक वाक्य, आज्ञावाचक वाक्य, प्रश्नवाचक वाक्य, विस्मयवाचक वाक्य, संदेहवाचक वाक्य, इच्छावाचक और एक होता है संकेतवाचक वाक्य, ठीक है? तो ये आठ प्रकार के आपके वाक्य हैं अर्थ के आधार पर। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका, राम ने रावण को मारा वाक्य में वाच्य है, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए दोस्तों, राम ने रावण को मारा आपका इस वाक्य में वाच्य है भाववाच्य, ठीक है। देखिए दोस्तों, वाच्य का एक छोटा सा रिवीजन करते हैं जल्दी से। वाच्य आपको सिखाना मतलब सिखाने की कोशिश करती हूँ मैं, थोड़ा सा रिवीजन हो जाएगा आप लोगों का। देखिए दोस्तों दोस्तों पहले बात करते हैं कर्तृवाच्य की, ठीक है, कर्तृवाच्य की। और वाच्य है जो आपका, यह क्रिया कर्ता, क्रियाकर्ता और कर्म, बस इन तीनों के इर्द गिर्द घूमता है आपका वाच्य, ठीक है। कर्तृवाच्य को देख लेते हैं थोड़ा। कर्तृवाच्य में क्रिया है जो यह कर्तानुसार परिवर्तित हो जाती है। क्रिया है जो यह परिवर्तित हो जाती है आपकी कर्तानुसार। कर्ता मतलब जो वाक्य में काम को कर रहा है, ठीक है। जैसे इस वाक्य बात करते हैं हम, राम ने रावण को मारा, तो इसमें कर्ता क्या आपका राम है, ठीक है। और कर्मवाच्य जो होता है हमारा, कर्मवाच्य, इसमें क्रिया है जो ये कर्म के अनुसार चेंज हो जाती है। कर्म, इसमें कर्म क्या है हमारा, रावण, ठीक है। कभी भी अगर आप कर्ता और कर्म में अगर आप कंफ्यूज हो तो आपको विभक्तियां लगानी है। कर्ता ने कर्म को, तो कर्म को, कर्म के साथ क्या आ रहा है, को, मतलब जिस शब्द के साथ आपका को आ रहा है वो आपका कर्म है, जैसे रावण को। एक तो ये लॉजिक है इसका, और एक दूसरा ये है कि कर्ता जो क्रिया करता है उसका प्रभाव जिस पर पड़ता है वह आपका कर्म होता है, ठीक है। तो कर्ता जो कर्तृवाच्य है उसमें कर्ता के अनुसार क्रिया चेंज हो जाती है, और जो कर्मवाच्य है उसमें क्रिया है जो कर्म अनुसार चेंज हो जाती है। अब इसको थोड़ा सा एग्जाम एग्जाम्पल के साथ देखते हैं। पहले हम देखेंगे दोस्तों कर्तृवाच्य के एग्जाम्पल, ठीक है। कर्तृवाच्य, अब देखिए कर्तृवाच्य है जो, इसमें क्रिया कर्ता अनुसार चेंज होगी।
थोड़ा एग्जाम्पल देखते हैं इसके, ठीक है। <clears throat> जैसे हमने लिखा सीता सीता अखबार पढ़ती है, राम अखबार पढ़ता है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, हमने क्या कहा, क्रिया है जो कर्ता अनुसार चेंज हो जाती है। क्रिया मतलब किसी भी काम का होना और कर्ता मतलब जो काम को कर रहा है। यहाँ पे आपका सीता है जो ये कर्ता है और क्रिया क्या है आपका, पढ़ना, पढ़ती है। अब देखिए <clears throat> Sita अखबार पढ़ती है, हमने नीचे वाले में कर्ता चेंज कर दिया, राम अखबार पढ़ता है। तो देखिए लिंग चेंज हो गया ना क्रिया का, क्रिया का लिंग चेंज हो गया। यहाँ पे स्त्रीलिंग में आपकी क्रिया हो रही थी और यहाँ पे आपकी पुल्लिंग में क्रिया होने लग गई। तो यह आपका एक कर्तृवाच्य है, ठीक है। कभी भी अगर कोई भी सेंटेंस आए एग्जाम में और पूछा जाए कि इसमें वाच्य क्या है, तो आपको इस प्रकार चेक कर लेना है, ठीक है। अगर आपका कर्ता चेंज करते ही आपकी क्रिया भी तुरंत चेंज हो रही है तो उसमें आपका कर्तृवाच्य है, ध्यान रखेंगे। सिंपल है बहुत। अगर क्रिया है जो वो कर्तानुसार चेंज हो जा रही है, वो कर्तानुसार चेंज हो जा रही है तो कर्तृवाच्य है, ठीक है। सिंपल। एक आध और एग्जाम्पल देख लें इसके, थोड़ा इजी रहेगा आपको। राम दूध पीता है। अब देखिए यहाँ पे हम इसका जेंडर चेंज कर लेते हैं, कर्ता को चेंज कर देते हैं कुल मिला के। कर्ता की जगह हम अभी हम सर्वनाम ले लेते हैं, ठीक है। वे, वे दूध पीते हैं, हो गया ना, क्रिया चेंज हो गई, क्रिया का वचन चेंज हो गया, पहले एक वचन में है अभी बहुवचन में हो गया। देखिए इसको चेंज करते ही आपकी सीधे क्रिया चेंज हो जा रही है। तो दोस्तों आपका ये कर्तृवाच्य है, जिसमें कर्ता अनुसार क्रिया चेंज हो रही है, वह आपका कौन सा वाच्य है दोस्तों, कर्तृवाच्य। अब देखेंगे हम दूसरा वाला कर्मवाच्य, ठीक है। कर्म वाच्य, कर्मवाच्य में क्या होता है दोस्तों, क्रिया है जो ये कर्मानुसार, कर्मानुसार परिवर्तित हो जाएगी।
इसके एग्जाम्पल देखते हैं थोड़ा। देखिए, कमला ने लेख लिखा, ठीक है, कमला ने लेख लिखा। इसमें आपका कर्म क्या है? लेख। कमला कार्य क्या कर रही है? लिखने का। पर क्या लिखने का? लेख लिखने का, ठीक है। अब देखिए हम यहाँ पे लेख की जगह पे कुछ और चेंज करते हैं। अगर क्रिया आपकी चेंज हुई तो मतलब कर्मवाच्य है। कमला ने पुस्तक लिखी। देखिए दोस्तों हो गया ना, लिखा से लिखी हो गया। हमने क्या चेंज किया? पुस्तक। यहाँ पे हमने कर्म को चेंज कर दिया, लेख की जगह हमने क्या चेंज कर दिया? पुस्तक कर दिया। तो हमारा जो ये क्रिया है इस, ये खुद से चेंज हो गया, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कर्मानुसार हमारी क्रिया चेंज हो रही है, ठीक है दोस्तों। होप आपको समझ आया होगा। अब हम अंतिम देखेंगे भाववाच्य। भाववाच्य सबसे सिंपल होता है दोस्तों भाववाच्य, ठीक है। इसका एग्जाम्पल हम ऐसे देख सकते हैं, रोहन से पढ़ा नहीं जा रहा। मतलब इसमें ज़्यादातर ऐसे सेंटेंस मिलेंगे आपको, उससे पढ़ा नहीं जा रहा, उससे चला नहीं जा रहा, वह खा नहीं पा रहा, वह सो नहीं पा रहा, या फिर वह कुछ काम करने में अक्षम है। लाइक इस प्रकार के जो इजी एग्जाम्पल होते हैं वो इस प्रकार के आपको मिल जाएंगे भाववाच्य में। पर कभी इस प्रकार का वाक्य भी मिलेगा आपको, तो आप, आप सोचोगे इसमें भाववाच्य कैसे होगा। देखिए दोस्तों इसका आंसर आपका भाववाच्य है, ठीक है। जब इस प्रकार का वाक्य मिलेगा आपको तो आप कैसे चेक करोगे, तो आपको उसी प्रकार चेक करना है कर्तृवाच्य और कर्मवाच्य के अकॉर्डिंग, ठीक है। यहाँ पे सिंपल सा है, राम ने रावण को मारा। अब इसको हम चेक करेंगे, पहले कर्तृवाच्य के उसमें चेक करेंगे हम इसको। कर्तृवाच्य में हमें क्या करना है, कर्ता को चेंज करना है। तो राम की जगह हमने यहाँ पे सीता कर दिया, ठीक है। सीता ने रावण को मारा। देखिए हमने यहाँ पे कर्ता चेंज किया, पर जो हमारी क्रिया थी वो वैसी की वैसी ही है, मारा मारा, एज it is है ना। अब हम लास्ट वाला देखते हैं, कर्मवाच्य करके इसको देखते हैं। कर्म में हमें क्या करना है, कर्म को चेंज करना है, ठीक है। अब यहाँ पे हम कर लेते हैं लक्ष्मण कर लेते हैं, ठीक है। लक्ष्मण ने रावण की जगह हम कोई लेडी ले लेते हैं, ताड़का। लक्ष्मण ने ताड़का को मारा। देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे कर्म भी चेंज कर लिया, फिर भी मारा जो शब्द है, यह चेंज नहीं हो रहा। तो आपका यहाँ पे भाववाच्य है। ठीक है दोस्तों, ये थोड़ा सा एक टफ एग्जाम्पल था, इस वजह से मैंने इस एग्जाम्पल को यहाँ पे रखा था। तो होप मैं आपको वाच्य समझा पाई होंगी और वाच्य का आपका एक अच्छा रिवीजन हुआ होगा। तो दोस्तों, ये था आपका आज का वीडियो हिंदी का। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ज़्यादा क्वेश्चन नहीं ला पाई दोस्तों मैं, शायद ये सात से आठ प्रश्न ही होंगे, पर मैं इसमें आपका वाच्य का रिवीजन कराना चाह रही थी, जो कि मैंने अपनी, आप अपना बेस्ट दिया है इसमें। और आपका स्कोर क्या रहा प्लीज़ बताइएगा। और इसी प्रकार आप अपनी अच्छे से स्टडी करते रहिएगा। धन्यवाद।